जय हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बेहतर होंगे और अपनी तैयारी भी बहुत अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों, जैसा आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश की सरकार ने आयु सीमा में तीन वर्ष की छूट दे दी है सभी को। अब जब छूट मिल गई तो इसके बाद में कुछ बच्चों के मन में तो खुशी है कि हाँ सर, हमें छूट मिल गई, अब हमें भी भर्ती देखने का मौका मिलेगा। लेकिन यहीं दूसरी तरफ कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जिनके मन में थोड़ी सी निराशा भी है, जबकि वो निराशा नहीं होनी चाहिए। क्या है ना कि जो बच्चे पहले एलिजिबल थे, यानी कि जब आयु सीमा में छूट नहीं मिली थी उसके पहले भी जो बच्चे एलिजिबल थे फॉर्म को भरने के लिए, अब उनके मन में एक डर सा लगा हुआ है कि सर अब जो बच्चे आएंगे नए, मतलब उम्र में छूट मिलने के बाद में जो नए बच्चे अब फॉर्म भरेंगे वो हमसे सीनियर हैं, तो श्योर है कि वो कहीं ना कहीं हमसे ज़्यादा तैयारी किए हुए हैं, जिसके कारण अब क्या होगा, जो हमारा Competition लेवल है वो बढ़ जाएगा। यानी कि वो अपने आप को ये समझ रहे हैं कि हम उनके आगे नहीं निकल सकते हैं। तो देखो, मैं आपको बता दूं कि चलो माना कि हाँ वो आपसे सीनियर हैं तो श्योर है कि उन्होंने अच्छे तरीके से पढ़ाई करी होगी, लेकिन ऐसा नहीं है कि जितने भी आपसे सीनियर हैं, आप ये नहीं कह सकते हो कि आयु सीमा में छूट मिलने के बाद में जितने नए बच्चे यहाँ पर आने वाले हैं उन सभी का यहाँ पर सिलेक्शन होने वाला है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप ये कहो कि हाँ जितने सीनियर बच्चे आ रहे हैं उन सबका सिलेक्शन हो जाएगा, तो आप इमेजिन करके देख सकते हो कि आपकी जो टोटल वैकेंसी है वो है साठ हज़ार दो सौ चौवालीस, और तीन साल की उम्र में छूट मिलने के बाद में जो नए लड़के आएंगे वो कंफर्म है कि साठ हज़ार से तो ज़्यादा ही आएंगे। ये आप मतलब एक बहुत ही छोटा सा अमाउंट अगर हम लेते हैं तो तो अगर ये हो कि हाँ जो सीनियर बच्चे आ रहे हैं केवल वही बहुत अच्छे तरीके से पढ़े हुए हैं तो सारी वैकेंसी वही खा जाएंगे, फिर जो पहले से एलिजिबल थे इनका तो कुछ है ही नहीं इसमें। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ये आपके दिमाग का एक वहम है, तो इसको निकाल दीजिए अपने दिमाग से। देखो, मैं आपको एक सीधी सी बात बता देता हूँ, ना तो इसमें कोई सीनियर होता है और ना ही इसमें कोई जूनियर होता है। हर बच्चा टेन प्लस टू लेवल का होता है, उसने और कितनी भी स्टडी करी हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बात यहाँ पर यह है कि आपने इस एग्ज़ाम के लिए कितने बढ़िया तरीके से तैयारी करी है। तो आपने इस एग्ज़ाम को समझ करके जितनी बढ़िया तरीके से तैयारी करी होगी वही चीज़ आपको सिलेक्शन दिलाएगी। तो आपको डरना बिल्कुल भी नहीं है उन बच्चों से जो नए आ रहे हैं। आपको ये बात समझनी चाहिए कि वैकेंसी आपकी केवल साठ हज़ार दो सौ चौवालीस है, लेकिन फॉर्म भरे जाएंगे पच्चीस से तीस लाख के बीच में, इससे ज़्यादा भी भरे जा सकते हैं। तो ये जो पच्चीस तीस लाख बच्चे हैं वो सब तैयारी करते हैं, लेकिन इन सब का सिलेक्शन यहाँ पर नहीं होगा। सिलेक्शन केवल साठ हज़ार दो सौ चौवालीस बच्चों का ही यहाँ पर होना है। तो आप खुद सोच सकते हो कि इतने बड़े अमाउंट में से वो साठ हज़ार कौन है जिनका सिलेक्शन होने वाला है, और जिनका सिलेक्शन नहीं होगा क्या वो तैयारी नहीं करते हैं? वो भी तैयारी करते हैं, वो भी बहुत अच्छे से मेहनत करते हैं। उनमें बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने दिन रात एक करके अपनी तैयारी करी होगी, लेकिन फिर भी कुछ दिक्कतें होंगी, कुछ कमियां रह जाएंगी जिनकी वजह से उनका सिलेक्शन नहीं होगा। अब वो कौन बच्चे हैं जिनका सिलेक्शन नहीं होगा या फिर वो कौन बच्चे हैं जिनका सिलेक्शन होगा, ये कोई नहीं जानता है। लेकिन मैं आपको एक बात यहाँ पर ये ज़रूर बता देता हूँ कि जिसने भी पूरी ईमानदारी के साथ में शत प्रतिशत मेहनत किया उसका सिलेक्शन ज़रूर होगा।
और शत प्रतिशत मेहनत, लेकिन सही दिशा में। ऐसा भी नहीं है कि यूपी पुलिस कांस्टेबल का एग्ज़ाम आपसे मांगना कुछ और चाहता है और आप तैयारी कुछ और कर रहे हो तो उसके बाद में फिर आपका सिलेक्शन यहाँ पर कैसे होगा। तो ये सिंपल सी चीज़ है कि जो चीज़ यूपी पुलिस कांस्टेबल के एग्ज़ाम के लिए चाहिए, अगर आपने उसको पढ़ा है और बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा है तो आपको एग्ज़ाम में कोई भी दिक्कत होने वाली नहीं है। और यहाँ पर आप ये बिल्कुल भी मत सोचो कि जो ज़्यादा उम्र वाले बच्चे आ रहे हैं उनसे हमारा Competition होगा तो वो बहुत आगे हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हो सकता है कि उन्होंने उतनी तैयारी ना करी हो जितनी कि आपने कर ली हो। हो सकता है कि जो सीनियर बच्चे यहाँ पर आएंगे उन्होंने दो साल से तैयारी अपनी बंद कर दी हो क्योंकि उनको पता था कि हम ओवर एज हो गए हों, लेकिन आपकी उम्र थी इसलिए आप लगातार तैयारी कर रहे थे। तो यहाँ पर आपको बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है। वो भी बच्चे हैं, वो आ रहे हैं, अच्छी बात है, अच्छा Competition होगा तो ज़्यादा मज़ा आएगा, क्योंकि जब Competition दे करके हम किसी भी जॉब को पाते हैं तो उसकी जो खुशी होती है वो अपने आप में अद्भुत होती है। तो यहाँ पर आपको Competition से डरना नहीं है। आज की इस वीडियो को बनाने का मेरा जो मेन टारगेट है वो यही है कि आपके मन के अंदर जो डर है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने कमेंट किया कि सर उम्र में छूट मिल गई है तो अब तो बहुत ज़्यादा Competition हमारा हो जाएगा। तो देखो ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं सोचना है। Competition जितना था उतना ही है, यहाँ पर आपको बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है। बस आप अपनी तरफ से पूरी मेहनत करते रहिए और आप अपने आप से पूछिएगा, आपको खुद पता चलता होगा कि हाँ अगर हम अपने तरफ से पूरी मेहनत कर रहे हैं तो हमारा Selection ज़रूर होगा। तो उम्मीद है बातें आपको समझ में आ गई होंगी, डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इस समय आपको केवल और केवल अपने स्टडी पर फोकस करने की ज़रूरत है। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। अगर आपको कोई भी डाउट हो, कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। जय हिंद।